So hey guys good morning and welcome back in our new video तो I hope कि सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और आगे भी ऐसे रहेंगे। तो फाइनली दोस्तों, अपना जो एडवांस सर्वर है, वो यहाँ पे आ चुका है। तो अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो मैं कमेंट बॉक्स के ऊपर इसका जो लिंक है वो दे दूँगा। आप जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आपको एक्टिवेशन कोड को डाल के इसको यहाँ पे जो है लॉगिन वगैरह कर लेना है। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे दोस्तों बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं, तो वीडियो को आप लास्ट तक देखना। ये रहा दोस्तों अपना जो है यहाँ पे जो वुकोंग करेक्टर आने वाला है, उसकी जो स्किल है वो आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे ये जो बर्फ़ का बन के आ रहा है भाई, मतलब ये मंकी, आइस मंकी, तो मतलब भाई क्या ही फनी बना रखा है भाई। मतलब ये जो इसका ओरिजिनल है, ओरिजिनल तो सही है भाई, इसका जो यहाँ पे ये वाला लुक है ये रहने वाला है अपना मंकी लुक। तो इसके बारे में डिटेल में आपको पीछे बताऊंगा कि ये क्या चीज़ रहने वाली है, कैसे आप इसको एंजॉय कर पाओगे। तो बेसिकली दोस्तों एडवांस सर्वर आप जो है जाके डाउनलोड कर लेना, और एक्टिवेशन कोड तो शायद आप लोग के पास होगा ही होगा। तो यहाँ पे दोस्तों एडवांस सर्वर के अंदर जो है बहुत सारी नई चीज़ें देखने को मिली हैं। तो सबसे पहले तो हम अपने जो डायमंड वगैरह हैं उनको कलेक्ट कर लेते हैं। तो डायमंड वगैरह वैसे कुछ काम तो आते नहीं है, लेकिन क्या ही करें, चलो फ्री में मिल रहा है तो इसको कलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा गिल्ड वार। अब ये गिल्ड वार किस तरीके का रहने वाला है स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। आपको कुछ इस तरीके का जो है गिल्ड वार का इंटरफेस देखने को मिलने वाला है, जहाँ पे आपको जो है गिल्ड रूम कार्ड देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको जो है गिल्ड की जो आरपी ड्रॉप कार्ड है वो देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपने क्या करना है कि अपने जो गिल्ड के मेंबर हैं उनके साथ आपने जो है यहाँ पे गेम वगैरह खेलना है, उनके साथ जो है आप लोग कस्टम वगैरह खेल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको वीकली एक्टिविटी के दौरान जो है कुछ गिल्ड टोकन फ्री में मिलेंगे, और इन गिल्ड टोकन से आप जो है रिवार्ड को रिडीम कर सकते हैं। तो क्या रिवार्ड आप रिडीम कर सकते हैं, यहाँ पे आप रूम कार्ड को ले सकते हैं। इसके अलावा कुछ और भी रिवार्ड रहने वाले हैं जो कि पोस्टर के ऊपर बने हुए हैं। हमारे यहाँ पे कुछ कार वगैरह की स्किन है और हमारे यहाँ पे कुछ गन स्किन है। तो इस तरीके के दोस्तों आपको जो है यहाँ पे रिवार्ड देखने को मिलने वाले हैं। आपको जो है टोकन कलेक्ट करना है, टोकन नहीं मतलब गिल्ड वाले जो टोकन है उनको कलेक्ट करना है, उसके बदले आपको रिवार्ड यहाँ पे दिए जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं आने वाले करेक्टर की एबिलिटी के बारे में। तो जो पहला करेक्टर आने वाला है वो है अपना यहाँ पे हमारा ये मकड़ी वाला, इसका नाम, इसकी एबिलिटी का नाम है पॉइजन ट्रैप। ये एक एक्टिव स्किल एबिलिटी रहने वाली है। तो इसको अभी टेस्ट में डाला गया है, मतलब अभी इसको कंप्लीट नहीं किया गया है। तो इसकी एबिलिटी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसी ये रहने वाली है। तो देखो जैसे आप इस करेक्टर को यूज करोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आप उस ऑप्शन को दबाओगे तो एक ड्रोन आगे को जाएगा। तो जब ड्रोन जाएगा तो अगर वो ड्रोन के जो सर्कल है उसके अंदर कोई एनिमी आता है तो ड्रोन जो है रेड कलर का हो जाएगा, और रेड कलर होने के बाद 10-10 करके जो है चार बार डैमेज जाएगा, यानी कि 40 का डैमेज जो है सामने वाले एनिमी को यहाँ पे पड़ने वाला है, जो तो आप स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। जैसे आप जो है अपनी एबिलिटी को ऑन करोगे तो भाई मेरी एबिलिटी ऑन करने से पहले सामने वाले बंदे ने भाई अपनी इग्निस वाली एबिलिटी को ऑन कर दिया है, तो इग्निस की एबिलिटी भी साथ साथ आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे जैसे आप इसके ड्रोन को चालू करोगे तो ड्रोन के अंदर जो भी आएगा वो रेड हो जाएगा। तो भाई मतलब सिंपल एबिलिटी रहने वाली है, आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा जो अगला करेक्टर है वो है अपना यहाँ पे इग्निस करेक्टर। तो इग्निस करेक्टर का जो फर्स्ट लुक है वो आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का यहाँ पे इग्निस करेक्टर रहने वाला है। और इसकी जो एबिलिटी है वो यहाँ पे फायर एबिलिटी रहने वाली है। तो बेसिकली इसकी एबिलिटी को पिछले वाले ओबी का जो एडवांस सर्वर था वहीं पे डाल दिया गया था। तो हमको लग रहा था कि ये थाला करेक्टर की एबिलिटी हो सकती है, लेकिन ये थाला की एबिलिटी नहीं है। जैसे आप इसकी एबिलिटी को ऑन करोगे तो सामने एक फायर की दीवार बन के आ जाएगी और जैसे ही वो एनिमी जो है फायर की दीवार को टच करता है या फिर उसके अंदर आता है तो उसको पड़ने वाला है तगड़ा वाला डैमेज, यानी कि 50 और 60 का जो डैमेज है वो यहाँ पे पड़ने वाला है। बाकी जैसे जैसे आप करेक्टर को अपग्रेड करोगे जो डैमेज है वो बढ़ जाएगा। तो मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। जैसे देखो एनिमी आता है तो आपने स्किल को ऑन करना है। जैसे आप स्किल ऑन करोगे तो एक फायर वाली जो दीवार है वो बन के आ जाएगी और जैसे ही एनिमी जो है इस दीवार के आसपास आता है या फिर इसके टच में आता है तो उसकी हेल्थ यहाँ पे कम हो जाने वाली है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक न्यू मोड आने वाला है जो कि अपना विंटर स्पेशल मोड है। तो भाई आप लोग देख सकते हैं ये जो मोड है यहाँ पे आपको स्नो वगैरह देखने को मिल रही होगी। तो मतलब काफ़ी अच्छा हो गया भाई। देखो जब भी हम ओल्ड फ्री फायर की बात करते हैं तो हम बात करते हैं कि स्नो मैप आना चाहिए। तो फाइनली काफ़ी लंबे इंतजार के बाद अपना जो स्नो मैप है वो हमारे गेम के ऊपर आ चुका है। तो कहीं ना कहीं आप बोल सकते हैं कि थोड़ा बहुत जो है ओल्ड वाली जो फ्री फायर है उसकी वाइब आपको इस बार जो है देखने को मिलेगी। और इस बार का जो ओबी अपडेट है उसमें विंटर इवेंट काफ़ी खतरनाक आने वाला है, काफ़ी बड़ा इवेंट आने वाला है। तो इस तरीके का आपको एक न्यू मोड देखने को मिल जाता है। और न्यू मोड आपको कैसा लगा मुझे जो है कमेंट करके बता देना। इसके अलावा दोस्तों आप बात करते हैं हमारे कुछ और भी नई चीज़ों के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे क्या अपडेट होने वाला है, जैसे ही आप अपने वेल्डिंग मशीन के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आप जो है करेक्टर की स्किल को भी खरीद सकते हो। भाई मतलब क्या ही बोले, पहले से तो आप जो है बैक वगैरह खरीद सकते थे, गन स्किन वगैरह, गन वगैरह खरीद सकते थे, लेकिन अपडेट के बाद मतलब ये हमारा जो अपडेट आने वाला है इसके बाद जो है आप गेम के अंदर जाके देखो क्रोनो करेक्टर की एबिलिटी को परचेस भी कर सकते हो और क्लू करेक्टर की जो एबिलिटी है उसको भी परचेस कर सकते हो। यानी कि आप गेम के अंदर एक ही साथ तीन तीन करेक्टर की एबिलिटी को यूज कर पाओगे। लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या है कि जब आप इसको परचेस करोगे तो परचेस करने के एक ही बार इसको आप यूज कर पाओगे। ऐसा नहीं कि आपने परचेस कर लिया तो पूरे मैच में आप यूज करोगे, सिर्फ आप एक बार यूज करोगे। जैसे आप एक बार यूज कर लेते हैं तो फिर आप दोबारा भी जाके जो है परचेस कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे नया सीन रहने वाला है। इसके अलावा आपको हमारे बी आर रैंक के मैप के अंदर कुछ ऐसे बॉक्स देखने को मिलेंगे। ये बॉक्स है हमारे एफ एफ कॉइन बॉक्स। जैसे आप इस बॉक्स के आसपास जाओगे तो आपको 200-400 जो एफ एफ कॉइन है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जैसे अभी आप इस बॉक्स को ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पे एफ एफ कॉइन का साइन बना हुआ है। तो ये आपको मैप में इधर उधर पड़े हुए मिल जाएंगे। जैसे मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ, मैं क्लॉक टावर के अंदर गया तो भाई मुझे यहाँ पे एक और बॉक्स मिला और जैसे ही मैं इस बॉक्स के पास जाता हूँ तो मुझे जो है 200 एफ एफ कॉइन और मिल चुके हैं। तो भाई ये भी एक नया अपडेट आने वाला है, मतलब आपको ढेर सारे जो एफ एफ कॉइन है वो यहाँ पे दिए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यार यहाँ पे तो अब सारी चीज़ें नॉर्मल है, मैंने आपको दिखा दिया है। बाकी आपको पता ही है कि भाई आप जो है अगर आप एडवांस सर्वर लेते हैं तो आप जो है हमारे जो इमोट वगैरह आते हैं या फिर जो भी चीज़ें आती हैं उनको आप जो है इंजॉय कर पाएंगे। तो बेसिकली जैसे आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे कोबरा वाला इमोट वगैरह ले रहा हूँ।
तो इसको आप भी ले सकते हैं, लेकिन आप जो है इसको कुछ दिनों के लिए यूज कर पाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे करेक्टर की एबिलिटी को रिवर्क भी किया गया है, तो रिवर्क वाली एबिलिटी मैं आज नहीं बता रहा हूँ, वो मैं आपको कल बताऊंगा। बाकी हमारे गेम के ऊपर एक इवेंट आ चुका है जो कि अपना यूनिकॉर्न रिंग इवेंट। तो मैंने इसके बारे में आपको बताया था कि आने वाले एक हफ्ते के अंदर देखने को मिल जाएगा, लेकिन भाई गरेना वाले पता नहीं क्या इवेंट सोच के बनाते हैं, मुझे समझ में नहीं आता है। इस वाले यूनिकॉर्न इवेंट के अंदर भाई ये जो एक ही की स्किन है इसको देने की क्या ज़रूरत थी, मुझे ये समझ में नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे जो यूनिकॉर्न वाले आइटम है इसके बहुत सारे आइटम अभी भी पेंडिंग में पड़े हुए हैं। तो गरेना वाले चाहते तो भाई फिस्ट की स्किन दे सकते थे इसके अंदर, या फिर जो ग्लू वॉल की स्किन है, या फिर अपनी जो हमारी कटाना वगैरह की स्किन है उसको गरेना वाले ने देना चाहिए था। लेकिन भाई गरेना वाले पता नहीं कौन से नशे में इवेंट बना रहे हैं। हमारा यहाँ पे यूनिकॉर्न ने एक एक स्किन दे रखी है, अभी कुछ टाइम पहले ऑलरेडी जो है रिटर्न पे आई थी, अभी दो दो बार रिटर्न पे दे दिया भाई इसको, और उतनी खास स्किन भी नहीं है, तो क्या ही बोलें भाई, क्योंकि अभी के टाइम पे तो सब लोग जो है ईवो एके वगैरह यूज करते हैं। अपडेट के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो आपने सारी चीज़ें देखी हैं, आपने गन स्किन देखी, ईवो बंडल देखा, लेकिन अब आप जो है क्या देखने वाले हो, अब आप देखने वाले हो करेक्टर की स्किल की स्किन, यानी कि जो करेक्टर की स्किल होती है उसकी भी स्किन देखने को आपको मिलेगी। जैसे कि हमारे जो वुकोंग करेक्टर है उसकी स्किल है हमारा जो ग्रीन वाला जो झाड़ी होता है, अब आपको जो है आपको आइस मॉन्की देखने को मिलेगा। इसके अलावा हमारा जो होनर करेक्टर है, होनर करेक्टर की जो एबिलिटी है उसकी भी नई स्किन आने वाली है, तो नई स्किन आप लोग देख सकते हैं। इस तरीके की स्किन आपको देखने को मिलेगी, मतलब इस तरीके का जो नया इफेक्ट है वो आपको देखने को मिलेगा। आपको इसको परचेस करना पड़ेगा, जब आप परचेस करोगे तो आपको इस तरीके की जो एबिलिटी है वो देखने को मिलेगी। इसके अलावा हमारा जो रेवल रस है भाई, इस करेक्टर का मुझे नाम अभी याद नहीं आ रहा है, जो बहुत तेज भागता है भाई, इस करेक्टर को पता नहीं क्या बोलते हैं, इसकी भी आपको जो है एबिलिटी देखने को मिलेगी और ये विंटर स्पेशल रहने वाली है मतलब। इसके अलावा दोस्तों नया लुक चेंजर रिमोट आप लोग देख सकते हैं जो कि अपना विंटर स्पेशल है। तो भाई लुक चेंजर रिमोट जो है काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा ओपी लग रहा है भाई। तो आपको ये जो लुक चेंजर इमोट है वो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। तो लुक चेंजर इमोट भी यहाँ पे आने वाला है और ये जो करेक्टर की जो जो स्किल की स्किन है, स्किल की स्किन भी आपको जो है विंटर इवेंट के टाइम पे ही देखने को मिलेगी। जैसे आप रेवल रस वाली एकेडमी को यहाँ पे यूज करते हो तो विंटर के टाइम पे क्या होगा कि उसमें मतलब स्नो वाला आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों हमारा जो बरमूडा मैप है आप लोग देख चुके होंगे कि सारी जगह आपको स्नो वगैरह देखने को मिल रही है, चारों तरफ कोहरा ही कोहरा है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा दोस्तों आप बात करते हैं वीडियो को लास्ट टॉपिक के बारे में, वो है अपना मिस्ट्री शॉप। तो फाइनली दोस्तों कंफर्म हो चुका है अपना मिस्ट्री शॉप। मैंने आपको बहुत पहले बता दिया था कि भाई इस बार मिस्ट्री शॉप जरूर आएगा, तो आप लोग देख सकते हैं ऑफिशियल पोस्टर निकल के आ चुका है। चौदह तारीख के दिन आपको मिस्ट्री शॉप का इवेंट देखने को मिलेगा। किस तरीके का इवेंट आने वाला है, इस तरीके का इवेंट आपको देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हमारा एक फीमेल बंडल आने वाला है और इसके अलावा हमारा एक जो है बैकपैक की स्किन आने वाली है। बाकी अदर रिवार्ड के अंदर आप देख सकते हैं आपको ईवो गन के टोकन वगैरह देखने को मिल जाएंगे, कुछ ग्लूअल स्किन वगैरह देखने को मिल जाएगी, कुछ अदर बंडल वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो बेसिकली मिस्ट्री शॉप का जो फुल रिव्यू है वो आप लोग देख सकते हैं। इस तरीके के जो मिस्ट्री शॉप का इवेंट है वो चौदह तारीख के दिन आने वाला है, सुबह साढ़े नौ या फिर दस बजे आपको इवेंट देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों एडवांस सर्वर के अंदर और भी अपडेट हैं, तो बाकी के अपडेट मैं आपको कल की वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो अभी इस वीडियो के अंदर जो है इतना ही।